नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इंडियन कोस्ट गार्ड क्या होता है इंडियन कोस्ट गार्ड का क्या काम होता है कोस्ट गार्ड को सेलरी कितनी मिलती है पिरमोसन कैसे होता है और योग्यता क्या होनी चाहिए तो यह सारी बाते हम आज की इस वीडियो में जानेंगे तो चली दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इंडियन कोस्ट गार्ड क्या होता है तो दोस्तो इंडियन कोस्ट गार्ड का मतलब होता है भारतिय तर्ट रक्षक इंडियन कोस्ट गार्ड एक पैरा थी दोस्तो अब हम जानेंगे कि इंडियन कोस्ट गार्ड का क्या काम होता है तो दोस्तो कोस्ट गार्ड की पोस्ट पर आपको आपात कालीन की स्तिती में समुद्र में फसे हुए मच्छवारों की साहता करनी होती है बड़ी बड़ी कंपनियां जो समुद्र में कूड़ा डा अच्छा के लिए वैग्यानिकों के द्वारा किये जाने वाले एक्सपेरिमेंट्स का डाटा आपको कलेक्ट करना होता है समुद्री संकट के समय आपको साहता प्रदान करनी होती है तो दोस्तों ये सभी काम कोश्ट गार्ड की पोस्ट पर आपको करने होते हैं तो दोस्तों रेंग इसमें होती है नेविक जीडी की यानि की नेविक जनरल डोटी की और इस रेंग पर आपको लेवल 3 पे मैट्रिक्स के हिसाब से 21,700 पे मन्तिली की सैलरी मिलती है और दोस्तों दूसरी रेंग इसमें होती है नेविक डीबी की यानि की नेविक डॉमेस्टिक ब्रांच की और इस रेंग पर भी आपको लेवल थ्री पे मेट्रिक्स के हिसाब से 21,700 रुपे मंतिली की सैलरी मिलती है और दोस्तों तीसरी रेंग इसमें होती है यांतरिक की और इस पोस्ट पर आपको लेवल फाइब मेट्रिक्स के हिसाब से 29,200 रुपे मंतिली की सैलरी मिलती है और पिर्मोशन होने के बाद में आपको कितनी सैलरी मिलती है तो दोस्तों इसमें आपका पिर्मोशन भी रेंक वाइज ही होता है जैसे नेविक जनरल रूटी की पोस्ट पर आपको 21,700 रुपे मंथली की सैलरी मिलती है और फिर उसके बाद में आपका प्रधान अधिकारी की पो यांतरी की पोस्टे प्रधान साया की पोस्ट तक आपका पिर्मोशन होता है और इस पोस्ट पर आपको 47,600 रुपे महिने की सेलरी मिलती है और इसके अलावा 6,200 रुपे का आपको डिये भी मिलता है तो दोस्तो इस तरह से इंडियन कोस्ट गार्ड में आपका पिर्मोशन हो के लिए आप 10th pass होने चाहिए किसी भी stream से अगर आपने 10th pass आउट की हुई किसी भी stream से तो आप नेविक domestic branch की post के लिए apply कर सकते हैं और दोस्तों यांतरी की post पर apply करने के लिए आप 10th pass 12th pass या फिर आपने polytechnic की हो तो भी आप यांतरी की post के लिए apply कर सकते हैं दोस्तों अगर हम इसमें उमर की बात करें तो आपकी उमर 18-22 साल के बीच में होनी चाहिए तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था अगर आप किसी और topic पर कोई और वीडियो चाहते हो तो आप हमें comment box में comment करक और दोस्तों अगर आप Indian Coast Guard से समंदित important notes और PDF डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हो हमारा Telegram चैनल है governmentvacancy.com और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब पिदी